नमस्कार, आप देख रहे हैं live cities और मैं हूं आपके साथ साहेब अली। विपक्ष आरोप लगाता है कि बिहार में कानून का राज अब खत्म हो चुका है। मुख्यमंत्री nitish kumar दावा करते हैं कि कानून से कोई समझौता नहीं होगा, अपराध से कोई समझौता नहीं होगा। लेकिन इस बीच एक घटना सामने आई है जो कि मुख्यमंत्री nitish kumar के ही पार्टी से सामने आई है। जदयू के MLC हैं, nitish kumar के करीबी हैं, khalid anwar नाम है। उनके घर पर चोरों ने धावा बोला है और बड़ी चपत लगा करके चले गए हैं। दरअसल jdu mlc Khalid Anwar के घर पर चोरी हुई है। jdu mlc के आवास से 2 लाख नकद, 2 घड़ी और लैपटॉप चोरी किए गए हैं। इसके साथ ही साथ चुनाव प्रचार करने भागलपुर गए हुए थे। आपको बता दें कि जदयू के MLC Khalid Anwar के निजी आवास से चोरों ने अलमारी तोड़कर करीब 2 लाख नकद, एक लैपटॉप और 2 घड़ी उड़ा लिए। घटना अगमकुआं इलाके की है। अगमकुआं थाना क्षेत्र में यह घटना हुई है। पटना के अगमकुआं इलाके में टीवी टावर के पास उनके निजी आवास में चोरी हुई है। खालिद इन दिनों भागलपुर के नाथनगर में होने वाले उपचुनाव में पार्टी के प्रत्याशी का प्रचार करने गए हुए हैं। उनका स्टाफ आवास पर था। रविवार की शाम 5 बजे स्टाफ घर बंद कर किसी काम से बाहर गया था। रात 8 बजे जब वो लौटा तो देखा कि अलमारी का लॉक टूटा हुआ है और नकद, लैपटॉप और 2 घड़ी गायब है। स्टाफ ने फौरन इसकी सूचना khalid anwar को दी। बाद में पुलिस को चोरी की सूचना मिली। थानेदार संजीत कुमार, जो कि अगम कुआं के थानेदार हैं, संजीत कुमार सिन्हा ने बताया कि पुलिस मौके पर गई थी, चोरों का सुराग लगाने में पुलिस जुटी हुई है। तो ये जो तस्वीरें आप देख रहे हैं अपने स्क्रीन पर, ये jdu mlc Khalid Anwar के घर की तस्वीरें हैं। ये उनका निजी आवास है। टीवी टावर इलाके में ये उनका आवास है और देखिए किस तरह से अलमारी खुली हुई है, सारे सामान फ्लोर पर बिखरे पड़े हैं और अलमारी के अंदर से ऐसा लग रहा है कि बहुत कुछ टटोला गया है। ये उनके रूम के अंदर का सीन आप देख रहे हैं। ये तस्वीर देखिए, पलंग पर भी सारे सामान बिखरे पड़े हैं और अलमारी भी खुली हुई है। इसके साथ ही साथ बैग को भी खोला गया है, जो ट्रॉली बैग अंदर अलमारी में रखे गए थे उसको भी खोला गया है और सारे कपड़े बिखरे पड़े हैं। फिलहाल पुलिस इस मामले में जांच कर रही है, लेकिन सवाल ये उठता है कि बिहार में जिस तरह से कानून का राज होने का दावा किया जाता है और सत्ता पक्ष के जो लोग हैं वो साफ तौर पर कहते हैं कि क्राइम से, क्रिमिनल से कोई समझौता नहीं होगा, तो फिर जदयू के ही एक नेता के घर पर इस तरह की घटना हो जाती है तो सवाल तो खड़े होते हैं। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है, चोरों के लिए सुराग जुटाए जा रहे हैं, उनको धर दबोचने के लिए कोशिश की जा रही है। लेकिन देखने वाली बात होगी कि पटना पुलिस कितने जल्द से जल्द चोरों को गिरफ्तार कर पाती है और घर का जो सामान है उसको रिकवर कर पाती है। आप live cities साथ बने रहिए। अमित जायसवाल हमारे संवाददाता हैं, उन्होंने ये खबर भेजी है, हम आपको बता रहे हैं। हमारे यूट्यूब चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, Facebook पेज को लाइक करें और विस्तार से खबरों को पढ़ने के लिए live cities dot in पर जाएं। धन्यवाद।